नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके चहेते चैनल, आपके प्यारे चैनल Udaipur Classes में। जैसे कि हम आपके बीच में लेके आ चुके हैं, सर रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट तिथि क्या घोषित हो गई क्या, जो मैंने विभाग वालों से बात की वहां से क्या जानकारी मिली और counselling कैसे कराए। जी हाँ दोस्तों, counselling होती क्या, सबसे पहले बात करेंगे counselling होती क्या है और counselling होती तो हम कराते कैसे, ठीक है, और कितने नंबर वाले counselling कराएं और ये गलती मत करना नहीं तो आपको कॉलेज नहीं मिलेगा, कौन सी गलती से आप सभी को बचना है। वीडियो के अंत तक बने रहे, संपूर्ण जानकारी पर चर्चा करने वाले स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो को पूरा देखें, अपने सभी साथी को एक बार शेयर कर दें। सभी को गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्ण। एक मोटिवेशनल कोट भी हो जाए कि हौसले जिनके चट्टान हुआ करते हैं, कि हौसले जिनके चट्टान हुआ करते हैं, रास्ते उनके ही आसान हुआ करते हैं। ए नादान न घबराए इन परेशानी से, ये तो पल भर का मेहमान हुआ करते हैं, ये तो पल भर का मेहमान हुआ करते हैं। तो चलते हैं, हमारा फर्स्ट टॉपिक है कौन सा है कि ये रिजल्ट कब आएगा। तो आप सभी ने काफ़ी वीडियो देख लिया है, काफ़ी न्यूज़ वाले थंबनेल देख लिया है कि सर रिजल्ट जारी हो गया, वो हो गया, परंतु आपको सारी की सारी फेक जानकारी मिल रही है। और मैं आज आपको अवगत करा देता हूं कि आपका रिजल्ट आखिर कब जारी होने वाला है। आप सभी को पता है कि आपका एग्ज़ाम 8 अक्टूबर 8/10/2022 को आपका एग्ज़ाम हुआ ना, हुआ कि नहीं हुआ? हुआ गुरुजी, ठीक है। अब हम बात करें कि यदि आपका 8 अक्टूबर का आपका पेपर हुआ है और मैंने विभाग वालों से बात की है तो विभाग वालों ने मुझे बताया कि 21 दिन के अंदर आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। पिछली बार आपका रिजल्ट जारी हुआ था एक महीने पूरा का पूरा, लगभग 30 दिन के बाद आपका रिजल्ट जारी हुआ, परंतु पिछले वर्ष के अकॉर्डिंग देखा जाए तो इस बार सेशन लगभग 45 दिन का पहले से लेट है। पिछली बार एग्जाम अगस्त में हुआ और इस बार एग्जाम आपका अक्टूबर में हुआ, तो पहले से भी आपका सेशन 45 दिन का लेट है। और विभाग वालों ने मुझे बताया कि आपका प्रोसेस इतना जल्दी चला है, आपका रिजल्ट मतलब प्रोसेस इतना जल्दी चल रहा है कि आपका 21 दिन के अंदर आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो गुरुजी 21 दिन के अंदर जारी होगा तो 8 को पेपर हुआ और 8 में यदि 21 ऐड करेंगे कितने हो जाएंगे, 29। यदि आपका 29 अक्टूबर से आपका रिजल्ट जारी होने की पूरी पूरी संभावना बन गई। जी हाँ दोस्तों, 29 अक्टूबर या फिर अक्टूबर के इस अंत वीक के अंदर आपका एड आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा, या फिर आपका दीपावली अवकाश से एक दो दिन ऑफिस की बंद की वजह से आपका ये रिजल्ट आपका नवंबर के फर्स्ट वीक यानी 5 नवंबर से पहले पहले आपका जारी हो जाएगा। इसको लेकर डाउट क्लियर। अब हम बात करें कि सर counselling कैसे कराएं और counselling होती क्या सबसे पहले, तो आप सभी विद्यार्थी के लिए यदि आप सीईटी की तैयारी कर रहे हो या फिर एलडीसी की तैयारी कर रहे हो या फिर आप राजस्थान पुलिस या फिर वन रक्षक वनपाल या फिर ग्राम सेवक या फिर आने वाली वैकेंसी, चाहे आपका, आपका bstc 2023 का एग्जाम हो चाहे पीटीटी का एग्जाम हो, उन सभी विद्यार्थी के लिए हमने हस्तलिखित नोट्स तैयार किए और वो नोट्स कम के कम 2 दिन के अंदर 1000 बच्चों ने परचेज कर लिया 2 दिन के अंदर। और उसकी प्राइस कितनी है, यदि राजस्थान भूगोल के नोट्स लेना चाहते हो उसकी प्राइस है 21 रुपये।
तो ये ऑफर देख लीजिए, ऑफर के बारे में ज़्यादा हम चर्चा नहीं करेंगे, ऑफर देख लीजिए। ये आपका इन वैकेंसी के लिए, आपके ऑल एग्जाम के लिए आपके मात्र और मात्र उनपचास रुपये में आपके नोट्स मिलने वाले नोट्स देख लीजिए। यदि आप एक सब्जेक्ट लेना चाहते हो इक्कीस रुपये, कलम संस्कृति इक्कीस और भूगोल के इक्कीस ये लेना चाहते हो, आपको इस नंबर पर पेमेंट करना है और आपको स्क्रीनशॉट भेजना है इस नंबर पर। पेमेंट कर सकते हो गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, जो आपके पास सुविधा है, पेमेंट करके इन नंबर पे मुझे स्क्रीनशॉट भेज देना और आपको एक से दो दिन के अंदर आपको नोट्स मिल जाएगा। बहुत ही हस्तलिखित नोट्स हैं, काफ़ी बच्चों ने लगभग एक से एक हज़ार बच्चों ने यहाँ पे परचेज कर लिया। यदि आप भी लेना चाहते हो कम प्राइस में तो आप ले सकते हो, बहुत ही अच्छा कंटेंट है और लेना चाहो तो इस नंबर पर मुझे पेमेंट कर देना। ओके, अब हम बात करें कि counselling कैसे कराएं, counselling होती क्या। सबसे पहले बात करें counselling होती क्या। जैसे कि आपका रिजल्ट जारी होगा उनतीस को, उनतीस दस अक्टूबर को आपका रिजल्ट जारी होगा। उसके बाद आपके एक हफ्ते बाद यानी पाँच दिन के अंदर आपकी counselling शुरू हो जाएगी। कम से कम पाँच दिन और पहले भी हो सकती है, बोलो आप मान के चलो पाँच दिन के अंदर आपकी counselling शुरू होगी। counselling होती क्या है? counselling ये होती है कि bstc वाले बच्चे को तीन हज़ार की व्यवस्था का जुगाड़ कर लेना, ठीक है, तीन हज़ार की पे, पेमेंट का जुगाड़ कर लेना और ये पेमेंट आपको ई मित्र पे ऑनलाइन जमा कराना होगा और तीन हज़ार रुपये तो आपका ये लगेगा और ई मित्र वाला आपका सौ से दो सौ रुपये आपका counselling के ले सकता है अपने हिसाब से। बाकी आपके counselling की आपको तीन हज़ार की व्यवस्था करनी होगी। counselling आपको ई मित्र पे जाके आपको counselling इस प्रकार से करनी है, कॉलेज ऐड करने होते हैं कि कौन कौन से हमारे को कॉलेज चाहिए। यदि आपके कम नंबर हैं, आपको ऑल राजस्थान में कॉलेज लेने चाहते हो, उसमें आपको सभी ऑप्शन मिलेंगे कौन कौन से जिले से आप कॉलेज लेना चाहते हो। उसमें counselling वो होती है कि अपने को कॉलेज चूज़ करने का आपको मौका मिलता है कि कौन कौन सी आपको कॉलेज लेनी है। तो ये आपकी होती है counselling कैसे करें। तो counselling के लिए आपको कम से कम कितने कॉलेज भरने उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो आएगा, परंतु आज हम बात करेंगे counselling कैसे कराएं। तो counselling आपको तीन हज़ार का चालान कटवाना है और कम से कम आपको यहाँ से आपको 120 कॉलेज, कभी कभी कम विद्यार्थी कम कॉलेज भरते उसको नंबर नहीं आता है। इसका एक रीज़न है कि कम कॉलेज भरने वाले को कभी सिलेक्शन नहीं होता है। इसमें यह होता है कि ज़्यादा आप कॉलेज भरो और ज़्यादा अपना अपना सिलेक्शन की ओर आप जाओ। तो आपको कितने कॉलेज भरने, आपको कम से कम कॉलेज भरने, आपको कम से कम कॉलेज भरने 250 प्लस आपको कॉलेज भरना है और 250 प्लस कॉलेज भरने के बाद आपको 33 जिले ऑल करना है। उसके बाद आपको ऑल राजस्थान करने का मौका मिलेगा, तो आप ऑल राजस्थान भी करना। काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, अपनी अकड़ दिखाते हैं, सर मेरे तो 415 नंबर हैं, मैं तो दो कॉलेज भरूंगा और दो कॉलेज में मेरे घर के और मेरे ढाणी के पास जितने भी कॉलेज है वो भर दूंगा, उसके बाद मैं ऑल राजस्थान भी नहीं करूंगा और उसके बाद मैं जिले भी नहीं भरूंगा। और ये अपनी अकड़ दिखाने वाले उनको कॉलेज नहीं मिली और अभी तक भटक रहे हैं, ठीक है। तो आपको अकड़ नहीं दिखानी है, आपको यदि आपको कॉलेज लेनी है, कम नंबर है ज़्यादा नंबर उसका कोई मायना नहीं रखता है। यदि आपको कॉलेज लेनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज सेलेक्ट करें और ऑल राजस्थान करना ना भूले, ये गलती मत करना, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट बिंदु क्या है कि कितने नंबर वाले counselling कराएं।
अभी तक जब 2008 से आपकी bstc चलती आ रही, 2008 से अभी तक ये डिसाइड नहीं हुआ कि इतने में इसमें कितने नंबर वाले counselling कराएं। चाहे आपके 120 नंबर आ रहे हैं तो भी आप counselling करा सकते हो, चाहे आपके 310 नंबर आ रहे हैं तो भी करा सकते हो, या आपके चार सौ पिचासी नंबर आ रहे हैं तो भी करा सकते हो, या फिर आपके पूरे में से पूरे नंबर आ रहे हैं तो भी आप counselling करा सकते हो। counselling से आपको कोई नुकसान नहीं है। सर हमारे को कम नंबर वाले counselling कैसे कराएं कम से कम, तो मेरे अनुभव के हिसाब से बता रहा हूँ, यदि आपके 300 नंबर प्लस हैं तो आप counselling करवा दीजिए, क्योंकि पेपर बहुत इजी था और इजी की वजह से बच्चे के काफ़ी क्वेश्चन आते हुए भी उनसे गलत हो गए। तो ये मत डरना कि सर इतनी कट ऑफ ज़्यादा जाएगी हम counselling क्यों नहीं कराएं। counselling आपके यदि आपके 300 प्लस नंबर यदि सभी विद्यार्थी के आ रहे हैं तो counselling सभी विद्यार्थी के अंदर, सभी विद्यार्थियों को counselling के अंदर भाग लेना। यदि आपको कॉलेज नहीं मिलेगा तो 3000 पेमेंट आपने जमा कराए ऑनलाइन, उसमें से आपके एक सौ पचास रुपये काट कर आपके वापस आपको पैसा रिटर्न हो जाएंगे और ये पैसा रिटर्न होगा 3 माह के अंदर आपके पैसे वापस रिटर्न हो जाएंगे। तो counselling के अंदर सभी विद्यार्थी को भाग लेना। counselling में कोई प-, ये, ये नहीं है कि counselling इतने नंबर वाली करा सकते, counselling लगभग सभी विद्यार्थी करा सकते हैं जिनको इच्छुक हैं, और जिसके 120 नंबर आ रहे हैं वो भी करा सकते हैं और जिससे ज़्यादा नंबर आ रहे हैं वो भी counselling करा सकते हैं। तो counselling को लेकर आपका डर होगा counselling क्या होती है और कितने नंबर वाले कराएं। यदि आपके अच्छे नंबर है तो भी करवानी है और कम नंबर है तो भी आपको counselling में भाग लेना। यदि आपने counselling में भाग नहीं लिया, आपकी फर्स्ट लिस्ट जारी हो गई और यदि आपके नंबर आ रहे हैं तीन सौ पिचासी नंबर आ रहे हैं और आपको लगता है कि सर मेरे तीन सौ पिचासी पे मुझे कॉलेज नहीं मिलेगा, और माना कि आपने counselling नहीं कराई और माना कि आपकी फर्स्ट लिस्ट जारी हो गई और उस फर्स्ट लिस्ट में 380 पे कट ऑफ गई, 380 पे कट ऑफ गई और आपके नंबर आ रहे हैं तीन सौ पिचासी और आपको ये डर था कि सर तीन सौ पिचासी पे मुझे कॉलेज नहीं मिलेगा और आपने counselling नहीं कराई, तो फिर आपको दोबारा मौका नहीं मिलेगा। कान खोल के सुन लेना। ये गलती कौन सी होती है, एक बार counselling हो गई तो हो गई, उसके बाद आपके चाहे कितने भी नंबर बन रहे हैं, चाहे आपके पूरे में से पूरे नंबर आ रहे हैं, यदि आपने counselling में भाग नहीं लिया तो आपको कॉलेज नहीं मिलेगी, चाहे कितने भी नंबर आ रहे हैं। तो इस बात को आपको ध्यान रखें। ये जानकारी थी आज के लिए। अब बात करें कौन सी गलती मत करना। गलती तो ये है कि आपको सभी को counselling करानी, counselling के अंदर सबको भाग लेना। यदि counselling में भाग नहीं लोगे तो आपके कितने भी नंबर होंगे, आपको घर पे कोई नहीं बुलाने आएगा कि बेटा आजा कॉलेज में पढ़ने के लिए, ठीक है। तो counselling में सबको भाग लेना है, इसके लिए ये गलती मत करना। आज के लिए इतने ही और मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो शाम वाली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।